भारी बारिश को देखते हुए लखनऊ के सभी स्कूलों में अवकाश घोषित, लोगों को बाहर न निकलने के निर्देश। लखनऊ में लगातार बारिश होने के कारण स्कूलों में अवकाश की घोषणा की गई है। मंडलायुक्त डॉक्टर रोशन जैकब ने शहर में बाहर निकलकर हालात का जायजा लिया। राजधानी लखनऊ सहित यूपी के कई जिलों में लगातार हो रही बारिश को देखते हुए लखनऊ के सभी स्कूलों में अवकाश घोषित किया गया है। इस संबंध में जिलाधिकारी ने आदेश जारी कर दिया है। वहीं आम शहरवासियों के लिए मौसम विभाग द्वारा जारी भीषण बिजली कड़कने और भारी वर्षा के मद्देनजर अनावश्यक घरों से न निकलने का निर्देश जारी किया गया है। मौसम विभाग ने भीषण बिजली कड़कने की संभावना भी जाहिर की है। प्रशासन ने जारी निर्देश में कहा है कि असुरक्षित भवनों में पेड़ों के संपर्क में आने से बचें। जनपद वासियों को अपने घरों में रहने की सलाह दी जाती है। सतर्क रहें और सुरक्षित रहें। वहीं मौसम विभाग ने लखनऊ, बाराबंकी, गोंडा, लखीमपुर खीरी, हरदोई और सीतापुर में आंधी तूफान का रेड अलर्ट जारी किया है। लखनऊ में लगातार बारिश हो रही है, जिसके कारण सड़कों व घरों में जल भराव हो गया है। बादल छाए हुए हैं। आज सप्ताह का पहला दिन होने के बावजूद सड़कों पर ज्यादा यातायात नहीं है। मूसलाधार बारिश को देखते हुए मंडलायुक्त डॉक्टर रोशन जैकब अधिकारियों संग फील्ड पर निकली और शहर में विभिन्न स्थानों पर हुए जलभराव का जायजा लिया। उन्होंने नगर निगम के उपस्थित संबंधित अधिकारियों को दिए आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। पंपिंग स्टेशन, मुंशी पुलिया, जानकीपुरम विस्तार, रिवर कॉलोनी व इंदिरा नगर आदि विभिन्न स्थानों पर मंडलायुक्त ने अधिकारियों संग पहुंचकर जलभराव की स्थिति का जायजा लिया। पंपिंग स्टेशन जानकीपुरम क्रियाशील होने पर संतोष जताया। उन्होंने कहा कि पंपिंग स्टेशन व नालों में पॉलीथीन एकत्रित न होने पाए और साथ ही संबंधित अधिकारी फील्ड में भ्रमणशील होते हुए सीवर चौक की स्थिति में न उत्पन्न होने दें।